Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको एक सक्सेसफुल business के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ, जिन्हें फॉलो करके किसी भी business को सक्सेसफुल बनाया जा सकता है। साथ साथ में मेरे 99 Store के कुछ आइटम्स भी देखते जाइए। पर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, एक business को सक्सेसफुल बनाने का सबसे पहली टिप है मीठी जबान। दोस्तों, कोई भी business व्यापारी की जबान पर टिका हुआ होता है। चलिए इसे मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, एक कहानी सुनाती हूँ छोटी सी। किसी शहर में शहद के दो व्यापारी थे। एक व्यापारी का शहद अच्छी क्वालिटी का होने के बावजूद भी कम बिकता था, जबकि दूसरे व्यापारी का शहद थोड़ी कम अच्छी क्वालिटी का होने के बाद भी ज़्यादा बिकता था। जानते हैं क्यों? क्योंकि अच्छी क्वालिटी वाले व्यापारी की जबान थोड़ी कड़वी थी। वह अपने ग्राहकों से खराब तरीके से पेश आता, जबकि थोड़ी कम अच्छी क्वालिटी वाला व्यापारी, उसकी बोली अच्छी थी, मीठी थी, वह ग्राहकों से अच्छी तरह पेश आता था। उसे बोलने की कला में महारत हासिल थी। इसीलिए तो कहते हैं कि मीठी बोली बोलकर आप मिर्च भी बेच सकते हैं और कड़वी बोली बोलकर चीनी भी नहीं बेच सकते। दोस्तों, हमारे सक्सेसफुल business का अगला टिप है छोटे से व्यापारियों के लिए है। आज के समय में मैक्सिमम business के फेलियर का मेन कारण होता है कर्जा, चाहे वह बैंक से लोन के रूप में लिया गया हो, चाहे किसी मित्र या रिश्तेदार से कर्ज। एक बिजनेसमैन को हमेशा मुसीबत के समय के लिए रेडी रहना चाहिए। वो कहते हैं ना, बुरा वक्त कभी भी बता कर नहीं आता। इसीलिए पहले से ही प्लानिंग करके कुछ ना कुछ पूंजी बचा कर ज़रूर रखनी चाहिए। यही बचाया हुआ धन बुरे वक्त में काम आता है। और धन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है गुडविल। दोस्तों, एक बिजनेसमैन की असली पूंजी उसकी गुडविल होती है। इसीलिए एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन को धन से भी ज़्यादा अपने गुडविल बचाने की सोचना चाहिए। मान लीजिए आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, आप चाहें तो अपना गुडविल बचा लें या फिर गुडविल को दांव पर लगाकर धन कमा लें। ऐसे में एक पल बिना गंवाए अपना गुडविल बचाने की सोचें। गुडविल बचा रहा तो पैसे तो और भी कमा लेंगे, पर एक बार नाम खराब हो गया तो वापस बनाना नामुमकिन है। इस बात का बेस्ट एग्जाम्पल टाटा कंपनी है। जब नैनो कार में ज़्यादा हीट होने की वजह से चलते चलते आग लगने की खबरें आई तो कंपनी ने तुरंत मार्केट से अपनी कार बाय बैक कर ली और कस्टमर को उनके पूरे पैसे लौटा दिए। यहाँ उन्होंने अपने रेपुटेशन और गुडविल के बारे में सोचा, पैसों को नहीं देखा, क्योंकि एक इंसान की जान पैसों से ज़्यादा कीमती होती है।
इसके बाद अगला टिप है ईमानदारी। दोस्तों, ईमानदारी सबसे उत्तम नीति है। वो कहते हैं ना, honesty is the best policy. ये बात आपने कई बार सुनी होगी, लेकिन आज के समय में एक सच्चाई ये भी है कि इंसान को ईमानदार के साथ साथ थोड़ा चालाक भी होना चाहिए, वरना आज की इस दुनिया में सीधे और ईमानदार आदमी का सरवाइव करना मुश्किल है, क्योंकि सीधे और ईमानदार आदमी को लोग बेवकूफ़ समझते हैं। चलिए इसे भी एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। अहमदाबाद एक ड्राई स्टेट है, वहाँ शराब बिल्कुल बैन है। अगर कोई शराब पीता है तो पुलिस उसे गिरफ्तार कर सकती है। अब ऐसे में मान लेते हैं कुछ दोस्त पार्टी कर रहे हैं और शराब पी रहे हैं। उनमें से एक व्यक्ति शराब बिल्कुल नहीं पीता है, पर वो पार्टी में कोल्ड ड्रिंक पी रहा है। उसी समय मान लीजिए वहाँ पुलिस की रेड पड़ जाए तो क्या वो बच सकता है? नहीं, वो भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इसीलिए किसी को बहुत ज़्यादा भी ऑनेस्ट नहीं होना चाहिए। सीधे व्यक्ति का सभी फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, उसे बेवकूफ़ बनाकर। ये ह्यूमन नेचर है। वो कहावत तो सुनी ही होगी कि सीधे पेड़ सबसे पहले काट दिए जाते हैं और टेढ़े मेढ़े पेड़ों को यूं ही छोड़ दिया जाता है। पर इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप बेईमान हो जाएं, बल्कि ईमानदारी के साथ साथ कॉमन सेंस का भी इस्तेमाल करें। किसी से कभी भी अपने सीक्रेट शेयर ना करें। कहा जाता है रावण राम से ज़्यादा शक्तिशाली और समृद्ध था, फिर भी युद्ध में मारा गया, क्योंकि उसका राजदार उसका खुद का भाई विभीषण राम से जाकर मिल गया था। एक सक्सेसफुल business का अगला टिप है दुखी और बेचारे टाइप के लोगों से दूर रहो, क्योंकि जिस प्रकार एक सड़ा हुआ फल टोकरी में रखे बाकी के सभी फलों को सड़ा देता है, उसी तरह एक कंपनी में काम करने वाला दुखी व्यक्ति भी कंपनी के दूसरे वर्कर को अपनी बातों से डिप्रेस और डीमोटिवेट कर देता है। इसका मतलब यह हरगिज नहीं है कि दुखी और परेशान व्यक्ति की हेल्प ना करें, बल्कि हेल्प ज़रूर करें, पर उससे थोड़ी दूरी दूरी बनाकर रखें, क्योंकि मूर्खों की संगति में एक बुद्धिमान व्यक्ति भी अपना विवेक खो देता है। इसीलिए तो ज़्यादातर कंपनियां यंग एंड हेल्दी लोगों को ही काम पर रखना पसंद करती है, जिससे बाकी वर्कर्स भी मोटिवेट रहें, जैसे एयर होस्टेस, होटल्स और हॉस्पिटल्स में रिसेप्शनिस्ट। दोस्तों, अगली पॉलिसी है एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन को अपनी कमजोरी किसी को नहीं दिखानी चाहिए। एक व्यापारी की कई कमजोरियां होती है, उसे कितने ही टाइप के लोगों के साथ डील करना पड़ता है, जो पावर और पोजीशन में उससे ऊपर भी हो सकते हैं और नीचे भी। उसे सबको खुश रखना पड़ता है। अलग अलग टाइप ऑफ टाइप के लोगों से डील करने का तरीका भी अलग अलग होता है। एक बिजनेसमैन को सक्सेस पानी हो तो उसे ये तरीके पता होने ही चाहिए और उसी के हिसाब से डीलिंग भी करनी चाहिए। जैसे एक घमंडी व्यक्ति आपसे पोजीशन और पावर में बड़ा है और वो आपसे कुछ कह भी दे, तब भी आप उसे रिस्पेक्ट दें और उसकी तारीफ़ कर दें, तो वो आप उसी तरह के आप उसे जीत सकते हैं। इसी तरह एक मूर्ख व्यक्ति आपसे पोजीशन और पावर में बड़ा है तो उसके मूर्खता करने दीजिए, टोकिए मत, वह खुश रहेगा।
जबकि एक समझदार और ज्ञानी व्यक्ति का लेवल अगर आपसे ऊँचा है तो आप सच बोलकर उसे जीत सकते हैं। दोस्तों, किसी भी फ्रेंडशिप के पीछे कोई ना कोई स्वार्थ या मकसद छिपा हुआ ज़रूर होता है। अगर आपका कोई दोस्त आपको आपके बर्थडे पार्टी पर महँगा गिफ्ट देता हो तो हो सकता है उसके पीछे कोई मकसद हो जो बाद में सामने आए। ऐसे लोगों से थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, खासकर एक बिजनेसमैन को, ताकि कोई उसका फ़ायदा ना उठा सके।